लाइव निउस खबर तो पक्की है जनता अपने अधिकार के लिए जब निकलता है आज के देट में बिहार में सबसे बड़ा प्रॉब्लम है बिजली का भील बिजली नहीं जले तब भी 500 रुपी आ जाना है सबके घर में एसी नहीं चले तब भी 3300, 3400 और 300 का भील हो जाना ह बिजली के भॉल्टेज में पंखा चले की ना चले मोबाइल चार्ज हो या ना हो तब भी भील आ जाना है बिजली मात्र तीन घंटे ही चार घंटे मिले पूरा का पूरा कटोती हो जाए तब भी भील आ जाना है और एक महना जब भील हम चुपचाप रहे एक महने के बाद चाहे वो गरीब हो चाहे वरकींग क्लास हो चाहे लोवर मिल क्लास हो बस जाओ इंजीनियर रावन हो चुके हैं इंजीनियर और स्कूटी बिजिनियर वसूली के मामले में एक मानिंग अफसर जबरदस्ती ट्रैक्टर ट्रॉक को मत्ती जो मेरे बाप का होता है उसमें भी वो 35,000, 40,000 का ट्रैक्टर हमारा किसान का उसको ठाने में बंद करके 40,000 ले ले लेता है उससे बुरी आलत बिजली की है जाता है मीटर में कुछ आया नहीं आया मीटर को काट के लेके चला जाता है अब वो कौ दे लेकर कि आप मर जाईए लेकिन बील चाहिए कि जो सरपलस बिजली की बात हिंदुस्तान में होती है मोधी जी कभी उस देश कभी उस देश हमरा भी हमें तू नटवा तू अब यहां में हम नटवा गाम में नोते ने भेलाई में नोता सबसे जादे गरीब प्रदेश बिहार और लगातार हम बिजली के आत्मिर्भरता की बात करते हैं और हम दूसरे कंट्री से बिजली की उमीद करते हैं तो यह जो आठ रुपिय से उपर जो आप लगातार बिजली का आप ले रहेकर उठाये हुए हैं जो की अन जगों पर पांच उर्पिय से नीचे की अब आप हमको एक बात बताईए कि बारा गहंटा चौदा गहंटा ठारा गहंटा गौं में आप किसान को बिजली देने की बात कर रहा है रात में गौं के लोगों को बिजली नहीं मिलती है गर्मी में सोते हैं अंदकार में साप काट लेगा बार आ रहा है और बिजली कहीं नहीं है तो हम सरकार से आगरा करेंगे कि कम से कम किसान को तो छोड़िये कम से कम आम आदमी को 24 घंटे में कम से कम आप 16 घंटा 17 घंटा 15 घंटा तो बिजली देंगे है और मुल्यांकन करिये हमारे बील का बिजली को लेकर के आम आदमी आम जंटा पर बोज नहीं परनी चाहिए और जो गरीब का क्लास है और लोवर मिडिल क्लास है खास तोट पर जो जिसकी इंकम बहुत कम है पर केपिटा इंकम 6000 से भी कम है 6000 से उपर नहीं है किसी भी किमत पर बिजली का बिल 6000 रुपिया और जिसको अनाच चावल देकर के हम जिन्दा रखे हुए हैं उसको बिजली का बिल नहीं बोज नहीं परना चाहिए किसी भी किमत पर इसलिए बार सोई में हमारे सारे मुख्याजी जीला परसद सब लोग 20 दिनों से आम जहनता के सवाल को ले करके लड़ाई लड़ रहते कि हमें बिजली दो कटोती ना हो अचा जहां एसमार्ट मीटर है वहां तो और आटंक का मतलब बीजली का मतलब स्मार्ट मीटर का मतलब आटंक आटंक भोचर भढ़ाए और पता चला कि हमारे कूपन में भोचर था त Alice 33x34 का अब बचा मातर 300 फिर से आब भोचर भढ़ाऊ तो स्मार्ट मीटर आतंक मीटर है और ये इंजिनियर एस्डियो और एसकुटीब इंजिनियर ये गिद दृष्टी है रावन इसको सरकास सरकार को रेवेन्यू देने के लिए ये जनता को खतम कर रही है कि हम एन के इन प्रकार हैं टार्जेट जो बिजली का रेवेन्यू का है उसको मार के जनता को हमको सरकार को बिजली टार्जेट करके पूरा करना वो सबसे ज़्यादे है चुकि एक बात इसको समझ ये और ये समझना बहुत जोरी है फैक्टरी बाले से एसकुटी बिजिनियर बिजली के इंजिनियर पैसे ले करके उसको नहीं काटते हैं बड़े घर को नहीं काटता है क्योंकि उससे उसका सेटिंग है नेताओं के घर को नहीं काटता है फैक्टरी से पैसा ले करके उसको सरप्राज बिजली देता है और गौह में किसान को लोएर क्लास को मिडल क्लास को वर्किंग क्लास को के लिए ये रावन बज चुका है पूरी जहां चाहते हैं हम जहां छोटी मड़ी उद्योग है वहां पर ये पैसा लेकर के उसको सरप्लस बिजली देता है हमारी फीदर का बिजली काटके सहर को बिजली रखता है तो इसलिए सारे मुक्यासंग के अध्यक से लेके सब पर केस कर दिया गया सब को डराय जा रहा है धंकाय जा रहा है परसो कट्यार की जंता ने गोली कांट सोनुसा खुर्षिद और नियाज इनके खिलाफ पूरी कट्यार की जंता सपोर्ट की और हमारे जनपुतिनिदी पर मुक्याजीला परसद से लेके सब पर 46 लोगों पर केस किया गया और अन्पंद्रह सो दिया गया इसलिए बिजली के सवाल पर बारा तारिक को हम पूरी जांच चाहते हैं सरकार से कि आप CID जांच करा दें नियाएक जांच करा दें कि SDO और DSP की भूमिका क्या है SDO के बड़ी गार्ट ने कोली चलाया SDO के बड़ी गार्ट हम दोनों की भूमिका की जांच चाहते हैं और वहां कौन-कौन पदादिकारी जमी घर्ट के मकान बना रहे हैं उसकी भी जांच चाहते हैं और जिन आम आदमी को गरीबों को जनप्रतिनिती को केस में फचाया है उसकी C.I.D. की इंकौरी चाहते है और बिहार में तीन चीज जो गरीबी रेखा के नीचे है उस पर बिजली का बिल ना लिया जाए जो पर के पिटा इंकम छोहा जा रहा है उससे बिजली का बिल ना लिया जाए और जिसको 5 किलो 10 किलो ना दिया जाता है उसको बिजली का बिल ना लिया जाए इंजिनियर और एसकुटिब जिस तरीके सहा तक भिला हुए है आम और मिडिल क्लास को केस करते है उसको रोका जाए स्मार्ट मीटर को आतंग ने बनाए जाए और जो कटोती हो रही है वो दो घंटा एक घंटा से जादे कटोती ना हो इसलिए हम लोगों ने निर्ने लिया है किसी भी किमत पर बारह तारिक को बारसोई में जन अकराज जन आकरोस सभा उसके बाद गवर्नर होस मार्च उसके बाद किसंगन से बारसोई कटियार पुर्निया अररिया पहलो फेजमें सुपोल सारसा मधेपुरा कोशी सिमानचर में विजली के फ्रीडम के लिए आम आदमी को विजली आर्थिक भोज नभ दिया जाए इसके लिए पदियात्रा हमलों की सुर्वात होगी पहला फेज होगा सिमानचर और कोशी दूसरा फेज होगा मिठलनचर तीसरा होगा मगद इस तरह चोटा होगा अंग देश इस तरह बिजली के मुतों पर हमलों का ये निरने हुआ है कि जो राइट हम मांगते हैं उस पर हमको गोली चलाते हैं मारते हैं और मेरे जन पृतिनिदी को के अधिकार से बंचित करते हैं इसके लिए आरपार की लड़ाई हम लोगों ने निरने लिया है सुर्वात करने सरकार से मांग करते हैं कि हमारी पूरी प्रकरन की बार्सोई के पूरी प्रकरन की सियाडी जेजाच कराई जाए दूसरा एक छोटा मुद्दा आज एक बिल पेश वो आहराज सभा में मैं तो पहले ही से कह रहा हूँ कि डिमोक्राशी खतम हो रही है पूरा का पीरा 2024 के बाद चुना होगी ही दे लाइव निउस खबर तो पकी है